स्री शिवाई नमस्तो बियम दर्शिकूं आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है हर मा को यह उपाई करना है और आपको यह उपाई दस फरवरी को करना है यह उपाई हर मा को करना है यदि आपका बच्चा चिर्चुड़ा हो गया है आपका कहना नहीं मानता है गलत रहा पर जा रहा है आप उसे काफी समझाने का प्रयास करते हैं लेकिन आपका मान सम्मान नहीं करता है आपका कहना नहीं सुनता है तो आप इस उपाय को अवश्य करें हर मा को अपने इस उपाय को करना चाहिए और यह उपाय आप फूजनी स् 31 बेल पत्र 31 बेल पत्र ले लेना है हमें चाहिए 31 चावल के दाने चावल के दाने टूटे फुटे नहीं होना चाहिए और बेल पत्र भी कटी फिटी नहीं होना चाहिए बिलकुल आखी बेल पत्र ले आखा सेवा अक्षत का दाना भी सेगा होना चाहिए और आपको ले जान इस तरह विदिवत आप भगवान शिव की पूजन अर्चन करें, उसके बाद में आपको 31 जो बेल पत्र रहेंगे, एक एक बेल पत्र पे एक एक चावल का दाना रख लेना है, उसके बाद आपको एक एक करके एक एक बेल पत्र को चावल के दाने के साथ भोले नात पर करना है, बस इतना सा उपाय करना है, आपको यह उपाय सुबह 11 बज के 5 मिनिट पर करना है, 11 बजे के बाद आप इस उपाय को करें, 12 बजे के पहले पहले इस उपाय को कर लेना है, आपको आपको बस इस उपाय के साथ ही अपने बच्चे की भविश्य की और उसकी बुद् पूजनी गुरू पंडित प्रदीप जी मिसरा द्वारा बताएगा हर एक उपाय हमारे चैनल पर बताएजाते हैं आप उन उपायों को अवश्य देखिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा स्री शिवाई नमस्तु भी हम दर्शिकों